जय हिंद दोस्तों, सैनिक समाचार में आपका हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं हेडलाइंस की। हेडलाइंस में बात करूंगा पेमेंट ऑफ Arrear के ऊपर बड़ा अपडेट, Circular नंबर 206 जारी। दूसरी बात करता हूं, सेना अध्यक्ष ने भरी हुंकार, कहा कि देश के लिए पूर्वोत्तर राज्यों का सहयोग और उनके, उनका, उनके जो सोल्जर्स हैं उनका सहयोग देश के लिए भारी। और तीसरी बात बड़ी कहूंगा कि अहीर रेजिमेंट को लेकर धरना प्रदर्शन फिर शुरू, आखिर फौज के साथ राजनीति क्यों। सबसे पहले बात करता हूं सेना अध्यक्ष ने आखिर क्या कहा। सेना अध्यक्ष ने कहा है कि पूर्वोत्तर स्वाभिमान उत्सव जो 20 और 21 नवंबर को मनाया जा रहा है गुवाहाटी में, उसके उपलक्ष्य में उन्होंने कहा है कि पूर्वोत्तर राज्य हमारी सेना यानी पूर्वोत्तर राज्य के बहुत सारे सैनिक हैं जो हमारे भारतीय सेना में शामिल होकर देश के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनके स्वाभिमान, मान और सम्मान के लिए ये गुवाहाटी में आयोजन किया जा रहा है, जिसमें सेना अध्यक्ष जी कुछ कह रहे हैं, आप इसका वीडियो सुन सकते हैं
Indian army पूर्वोत्तर क्षेत्र के लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर हमेशा खड़ी रही है। युद्ध और शांति दोनों ही हालातों में कठिन चुनौतियों का सामना करने के लिए हमने सदैव लोगों की सहायता की है। पूर्वोत्तर के कई सैनिकों ने अद्वितीय बहादुरी का परिचय देते हुए देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है। इस क्षेत्र के सोशो इकोनॉमिक विकास की कहानी में सेना से जुड़े कई एजेंसीज का भी योगदान रहा है।
और इसके ऊपर कमेंट्स कर सकते हैं। दूसरी बात कहूंगा अहीर रेजिमेंट को लेकर। अहीर रेजिमेंट को लेकर दिल्ली जयपुर हाईवे पर बहुत सारे लोगों ने धरना प्रदर्शन किया। उनकी मांग है कि भारतीय सेना में अहीर रेजिमेंट का टाइटल होना चाहिए। बहुत सारे अहीरों के मान सम्मान स्वामान की बात है, उन्होंने बहुत देश के लिए सेक्रीफाइस किया है। लेकिन यहां तक तो बात ठीक है, लेकिन यहां कुछ असामाजिक तत्वों ने जाकर के पुलिस पर पथराव किया, 200 लोगों को हिरासत मिला, ये बिल्कुल सही नहीं है। इसके अंदर छुपी राजनीति को निकालिए और अपनी मांग को जारी रखिए। और महत्वपूर्ण बात करते हैं पेमेंट ऑफ Arrear के बारे में, और जो Circular नंबर 206 वो आखिर है क्या और कहां से हुआ है और किसके लिए। ये Circular नंबर पीसीडीए इलाहाबाद से जारी किया। पीसीडीए इलाहाबाद ने निर्देश दिया है chief of account RBI, the director of treasury of all state CPPC, all CDS, pension disbursing agency, the all pay and account officer और ओआईसी स्पर्श को ये लेटर लिखा है। और इस लेटर में क्या लिखा है जरा ध्यान से सुनिए। सब्जेक्ट है payment of arrear of pension. As per existing provision of the subject, pension should be claimed as per when it fails due. If pension fails to draw the pension for the period of 12 months for the date of fail, the same will be seized. इन्होंने लिखा है यदि आप pension लेने में असमर्थ हैं या आप pension नहीं ले पाते, कुछ ऐसे केसेस हो जाते हैं, आपके ऊपर कोई पुलिस केस हो जाता है या आप विदेश चले जाते हैं या आप लाइफ सर्टिफिकेट की वजह से कुछ दिक्कत आती है या आपके कुछ डॉक्यूमेंट में दिक्कत आती है और आप लंबे समय से pension नहीं ले पाते, तो आपकी pension सीज हो जाएगी, फ्रीज हो जाएगी, आपको pension नहीं मिलेगी।
इसके लिए आपको क्या कार्रवाई करना पड़ेगा, इसके लिए उन्होंने निर्देश दिए हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज इस पर के साथ माइग्रेट हो रहे हैं, कई लोगों को ऐसी समस्याओं का सम, समस्याओं का सामना कर, करना पड़ सकता है। उसके लिए उन्होंने बोला है कि 12 महीने जो आपकी pension by the pension PDA pension disbursing agency is such pensioners appears at the later stage and prepare the claim draw his pension, PDA may be resume the payment of monthly pension. ये तो वो जो डॉक्यूमेंट हैं, जो फॉर्म है दोबारा सबमिट कर देता है और सब चीजें कर देता है, तो पीसीडीए ने आदेश दिया है आप उसकी pension को दोबारा रिलीज करिए और उसका pension Arrear के साथ भुगतान करिए। उन्होंने कहा है I F A C D A six fifty one का हवाला देते हुए कहा है कि आपका ये दीजिए और पुलिस वेरिफिकेशन इन पुलिस का सर्टिफिकेट दीजिए जहां आप रह रहे, कहीं आपसे कोई दूसरा कोई पुलिस धारा तो नहीं लगी जिसकी वजह से आपकी pension रोकी गई है। और सर जो पीडीए 651 है जिसमें उन्होंने कहा है कि पेंशनर्स का डिस्क्रिप्टिव रोल और pension का जो सर्टिफिकेट है वो सारे सबमिट कराइए और दोबारा इनकी pension को रिज्यूम होगी। दोस्तों ये थी आज की खबरें, बने रही हमारे साथ। जय हिंद।